भीड़ द्वारा हिंसा के दौरान हरियाणा में सम्पत्तियों को नुकसान पहुंचाने वालों की अब खैर नहीं। हरियाणा के राज्यपाल से संपत्ति क्षति वसूली विधेयक को मंजूरी मिलने के बाद अब ये कानून बन गया है। इसकी जानकारी देते हुए बीजेपी विधायक विनोद भयाना ने बताया कि आंदोलन करने का हर व्यक्ति को अधिकार है, लेकिन किसी भी व्यक्ति को किसी की संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का कोई अधिकार नहीं है। अब आंदोलन या भीड़ के दौरान कोई भी व्यक्ति अगर सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाता है तो संपत्ति क्षति वसूली कानून के तहत उन सभी से संपत्ति क्षति वसूली की जाएगी। इस बारे में खास बात की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने बीजेपी विधायक विनोद भयाना से।
सती वसूली विधेयक को राज्यपाल की मंजूरी मिलने के बाद अब कानून बन गया है। सती वसूली कानून का हरियाणा पर क्या असर पड़ेगा, इसमें मेरे साथ हैं भाजपा विधायक विनोद भयाना, इनसे जानते हैं।
देखिए गबा जी, क्षति वसूली जो कानून बना है निश्चित तौर पे आम आदमी के लिए जनता के हक में बना है, क्योंकि ये बात सही है कि प्रजातंत्र में किसी को भी विरोध प्रदर्शन करने का, किसी भी को भी आंदोलन करने का अधिकार पूरा है, मगर किसी के क्षति पहुंचाना, चाहे वो सरकारी प्रॉपर्टी हो चाहे वो प्राइवेट प्रॉपर्टी हो, उसको क्षति पहुंचाना किसी का अधिकार नहीं है। और मैं समझता हूं कि ये कानून बनने से निश्चित तौर पे प्रदेश का हित है, आम आदमी का हित है, और ये जो कानून बना है जनहित में बना है। सरकार जब भी कोई कानून बनाती है तो जनहित में ही बनाती है। अभी आपको किसी को भी आंदोलनरत को, किसी को भी, हर व्यक्ति को ये सोचना होगा कि किसी के प्रॉपर्टी का अगर कोई नुकसान करता है उससे पहले उसको सोचना होगा कि इस प्रॉपर्टी के नुकसान की भरपाई आप द्वारा की जाएगी। इसलिए मैं समझता हूं इससे जहां कानून हमारा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा, वहां किसी की प्रॉपर्टी भी सेफ हो जाएगी, चाहे वो प्राइवेट प्रॉपर्टी है और चाहे वो सरकार की प्रॉपर्टी है। सरकार की प्रॉपर्टी जो है, जो है वो जनता की प्रॉपर्टी होती है, जनता के पैसे से सरकार की प्रॉपर्टी बनती है, तो इसमें जनता का फायदा है और स्टेट का फायदा है।
भयाना जी, आपने कहा है कि जो सती वसूली कानून बना है वो जनहित में है, तो कांग्रेस ने इसका क्यों विरोध किया विधानसभा में, क्या कारण है इसके पीछे?
मैं ये कहता हूं कि इस कानून में एक बात स्पष्ट है कि कोई भी आंदोलनरत लोग, चाहे वो आंदोलन करने वाले हैं, चाहे उस आंदोलन के आयोजक हैं, या किसी की भी उस आंदोलन का शय है, ये क्षतिपूर्ति सबसे वसूली की जाएगी।
अब बात यह आती है कि अब किसान आंदोलन चल रहा है। कांग्रेस पार्टी ने विरोध इसलिए किया, जो मेरा मानना है कि कांग्रेस पार्टी आज किसानों को बरगला रही है, बहका रही है और साथ के साथ उकसा रही है। इसमें अगर कल को कोई लोग नुकसान करते हैं किसी की प्रॉपर्टी का, मैं एक किसान आंदोलन की बात नहीं कर रहा, कल को और भी आंदोलन होंगे, कल बीजेपी भी आंदोलन कर सकती है, कोई भी आंदोलन कर सकता है। और आंदोलन में किसी प्रकार की किसी की प्रॉपर्टी का नुकसान अगर होता है और मैं बीजेपी का नेता हूं या आज कांग्रेस के नेता हैं, अगर किसी को उकसाते हैं तो उनसे भी वसूली की जाएगी। आज शायद कांग्रेस को यह डर लग रहा है कि तुम लोगों को उकसाओगे और कल को प्रॉपर्टी की वसूली होएगी, क्षति वसूली होएगी, तो उसमें तुम्हारे नाम भी आएंगे। मे भी हो सकता है कि वो इस वजह से इसका विरोध कर रहे हो। बाकी ये जो कानून है वो आम आदमी के फायदे के लिए।
भयाना जी, तीन कृषि कानून को लेकर लगातार किसान विरोध कर रहे हैं और यहाँ तक कि भाजपा और जजपा के नेता प्रदेश में कहीं अपने कार्यक्रम भी नहीं कर पा रहे। तो क्या कारण है कि भाजपा जजपा के नेता प्रदेश में कार्यक्रम नहीं कर पा रहे और ये मामला कब तक थमेगा? ये
देखिए, आज के दिन मैं बार बार एक बात कह रहा हूं कि किसान को बहकाया जा रहा है। ऐसी बात नहीं कि सौ का सौ प्रतिशत किसान रोड पे है, किसान खेत में भी काम कर रहा है। जिस किसान को समझ में आ गई वो किसान अपने किसानी में लगा हुआ, अपने काम पे लगा हुआ है। कुछ किसान ऐसे हैं जिनको ये कानून समझ में नहीं आए, उनको बहकाया गया, उनको बरगलाया गया, वो आज रोड पे भी हैं, ये बात भी मैं स्वीकार करता हूं, और वो डिस्टर्ब भी कर रहे हैं। और ये सब एक कांग्रेस की सोची समझी चाल है। कांग्रेस के पैरों के तले की जमीन निकल चुकी है, उनको ये पता है कि तुम्हारी अब बात बनने वाली नहीं है, इसलिए वो किसान को बरगला के एक बार जनता के बीच में जाना चाहते हैं। मैं समझता हूं कि देर सवेर किसान को अपने हक की बात समझ में आएगी, क्योंकि ये तीन कृषि कानून जो हैं वो किसान के हक में बने हैं। देर सवेर किसान को बात समझ में आएगी और वो इन कानूनों का समर्थन करेगा और तब कांग्रेस पार्टी की पोल पट्टी खुल जाएगी और वो चुपचाप, जैसे कि जनता ने उनको पहले घर बैठा दिया, वो अपने घर बैठे ही हुए नजर आएंगे। थोड़े समय की इंतजार करें आप, समय अनुसार सब कुछ ठीक हो जाएगा।
ये थे मेरे साथ भाजपा विधायक विनोद भयाना। इन्होंने कहा है कि क्षति वसूली विधेयक को राज्यपाल ने मंजूरी दे दी है। Anil Kumar, total news, Chandigarh.